Hello students, last video में हमने Q3 का first part का solution देखा था इस वीडियो में हम Q3 के second part का solution देखेंगे Q3 का second part है उसमें जो numbers given है वो कौन कौन से 17 है 23 है वो 29 है इनका हमें HCF और LCM ग्याद करना है देखिए कि जो 17 है एक अबाजे संग क्या है मुलब इसके टुकडे नहीं किये जा सकते हैं यानि कि इसका जो 1 खंड हो सकते हैं वो 17 ही लिखेंगे या फिर हम 1 इंटू 17 लिख सकते हैं जदा जदा क्लिर है 23 है 23 विवाजे संग के इसलिए इसके भी टुकडे नहीं किये जा सकते हैं मतलब ये भी किसी और नमबर से भी वाजित नहीं हो सकता है इसलिए इसको भी हम 1 इंटू 23 लिख सकते हैं हम सिरफ 17 भी लिख सकते हैं या फिर यहां भी हम सिरफ 23 लिख सकते हैं ए सी तरीके से similar तरीके से 29 भी ऐसा number है, जिसके गुणणखंड नहीं हो सकते हैं, इसलिए हम इसको 1 x 29 लिख सकते हैं, यह 29 लीख कर भी हम छोड सकते हैं यहmember हम 17 के गुणखंड थे उसमें हम सिरफ 17 लिख कर चोड़ सकते हैं या 23 के गुणान करन्ड में हम 23 लिखकर चोड़ सकते हैं या फिर गुणा में हम वन भी लिख सकते हैं समझ में आया होगा अब देखिए कि अगर HCF निकालना तो HCF में तो common common factors होने चाहिए और common factors देखो इन सब में केवल और केवल वन ऐसा number हर जो तीनों में आ रहा है क्योंकि ना 173 ना 23 ना 29 तो यसास देखाज आये तो 17 आहा एक है लेकिन बाकी सब जगह 0 23 की गात है या लेकिन बाकी सब जगह 0 और 29 गात है लेकिन बाकी सब common नहीं तो फिर एक ही ऐसा नंबर बचता है जो common factor होता है सभी के लिए इसलिए जहां हमें लगे कि इसका HCF हम नहीं निकाल पा रहे हैं कोई भी factor हमें common नजर नहीं आ रहा है और कोई भी अबाजी संग्या हमें common नजर नहीं आ रही है तो वहां पर HCF हमेशा कितना होगा एक अब LCM के लिएLCM के लिए अधिक्तम गात देखते हैं लेकं 17 के अधिकतम गात एक होगी 23 के अधिकतम गात एक होगी 17 into 23 into 29 और अब बचा हुआ काम है कि इनको गुणा करके हमें लिखना है जीसे 29 को हम सबसे वहले 23 से गुणा करएं कितना होगा 3 को 9 से गुणा करेंगे 27, बचेंगे 2, 3 को 2 से गुणा करेंगे 6 और 2, 8 2 को 9 से गुणा करेंगे 18, बचेंगा 1, 2 को 2 से गुणा करेंगे 4 और 1, 5 तो यहां पर 7 होगा, यहां 8 और 8, 16 होगा, और यहां 5 और 1, 6 होगा, 667 होँगे और फिर हम 17 से गुणा करेंगे तो साथ को साथ से गुणा करेंगे 49 मतलब 4 साथ को से से गुणा करेंगे 42 और 4 46 साथ को से से गुणा करेंगे 42 और 4 46 एक को साथ से गुणा करेंगे 7 एक को से से गुणा करेंगे 6 एक को से से गुणा करेंगे 6 तो यहाँ पर देखो 9 आएगा यहां 7 और 6 13 यहां 6 और 6 12 और 1 13 और 4 और 6 10 और 1 11 तो फॉनल जौन्स और आएगा वो कितना आएगा 11,349 इस तरीके से हम दिये गए कि उसनका SCM भी निकाल सकते हैं और LCM भी निकाल सकते हैं फिर से बता दू एक बार कि जहां पर कोई संख्या ऐसी हो जो common नहीं है यानि कि फैक्टर common यह गुड़नखंड common नहीं है एक जैसे गुड़नखंड नहीं है उस केस में हमेशा HCF 1 होगा clear अच्छा तो next वीडियो में हम execution का जो remaining part है वो समझने की कौशिश करेंगे